X one, यहाँ पे भी x1, यहाँ पे भी x1। तो इस तरह से आप यहाँ पे कुछ नहीं है तो दोस्तों x आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे दोस्तों Pradeep Giri Academy चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम lagrange's interpolation ये टॉपिक इस वीडियो में कवर करेंगे और साथ में मैं आपको बता देना चाहता हूं कि बहुत सारे यूनिवर्सिटीज में दोस्तों ये जो numerical method है यहाँ पे अलग अलग नाम होगा, हो सकता है कि numerical analysis हो, बट दोस्तों ये जो टॉपिक अगर आपकी यूनिवर्सिटीज में आपको दिखाई दे रहा है तो इस वीडियो को आप बहुत ही अच्छे से फॉलो कर सकते हो और पूरा का पूरा पार्ट जो मैं यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करूंगा उस क्वेश्चन के बाद आप अपने बुक के क्वेश्चन भी सॉल्व करो, देखो आप इजीली बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर लोगे। तो चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको फॉर्मुलेज याद करवा दे रहा हूँ। देखो इस तरह से क्वेश्चन आएगा। ये देखो मैं एक्स वाले को क्या लूंगा, x zero, x one, x two, x three, y zero, y one, y two, y three, ये जहां तक जाएगा। अगर समझो एक और बॉक्स एक्स्ट्रा है तो आप एक्स फोर और वाई फोर भी लोगे। अब दोस्तों इसके बाद हम लैग्रेंजियस interpolation हम कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो दोस्तों y इक्वल टू इसका फॉर्मूला है और फॉर्मूला मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से याद करा दे रहा हूं। देखो y के पहले बॉक्स में क्या है दोस्तों, y zero, इसको हम l zero से मल्टीप्लाई करेंगे, देन इसके बाद y one L one से, देन क्या आएगा दोस्तों y two L two से, देन दोस्तों क्या आएगा y three L three से। इस तरह से आप पूरे के पूरे पार्ट को क्या करोगे दोस्तों, मल्टीप्लाई करके आप अपने आंसर्स को निकाल सकते हो। इन केस अगर यहां तक ही टेबल है तो y2 L2 तक ही आएगा। ये पार्ट आपको बहुत अच्छे समझ में आया। अब दोस्तों नेक्स्ट हमारा टारगेट है कि हमें L0 कैसे फाइंड आउट करना है। तो बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है और फॉर्मूला मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा और सभी को समझना है, रटने की कोशिश नहीं करना है। कैसे आपको समझना है दोस्तों, ये देखो यहाँ पे, यहाँ पे हमेशा याद रखना कि ऊपर वाला जो पार्ट है दोस्तों x से स्टार्ट होगा। कहां से स्टार्ट होगा, x से। तो देखो दोस्तों मैं x माइनस कहां से लूंगा दोस्तों, हाँ इसमें से जीरो वाला पार्ट है ना, तो जीरो वाला पार्ट यहाँ पे हम नहीं लेंगे। देखो x जीरो वाला पार्ट हम नहीं लेंगे, तो x माइनस क्या आएगा दोस्तों x1, फिर क्या आएगा दोस्तों x माइनस क्या आएगा x2, आगे आगे लिखते जाओ, x माइनस क्या आएगा दोस्तों x3, आगे अगर कुछ होता तो और लिखता। और जब आप नीचे वाला पार्ट लिखोगे दोस्तों तो नीचे वाले पार्ट में सबसे पहले आप पीछे वाला जो पार्ट है वो कॉपी कर लो, जो भी पार्ट है पीछे वाला, देखो ऊपर से हमने कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे नीचे जो वाला हमने जो पार्ट दोस्तों कट किया था वो आपको लिखना है। तो यहाँ पे x zero, x zero, x zero हो गया। जस्ट यहाँ पे सभी वैल्यूज को पुट करो, आपको आंसर मिल जाएगा। वैसे सेम आप दोस्तों L1 के लिए कर सकते हो। यस, L1 के लिए क्या आएगा बताओ मुझे। सेम मैंने क्या बोला, ऊपर का स्टार्टिंग कहां से होगा दोस्तों, x से होगा, तो x माइनस, अब कौन सा वाला कट होगा दोस्तों, वन वाला, मतलब ये वाला कट होगा, तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों x जीरो आएगा, x माइनस, अब ये वाला पार्ट नहीं लिखोगे, डायरेक्ट x2 आएगा, then x minus direct x three आएगा। जब आप नीचे लिखोगे तो मैंने क्या बोला, पीछे वाले पार्ट को कॉपी करो, ये देखो पीछे वाले पार्ट को हमने कॉपी किया, और इसके आगे आपको क्या लिखना है, ये वाला जो आपने कट किया था एक्स वन को, तो यहाँ पे क्या आएगा एक्स वन, यहाँ पे भी एक्स वन, यहाँ पे भी एक्स वन। तो इस तरह से आप सेम एल टू का भी वैल्यू निकालोगे, एल एल थ्री का भी वैल्यू निकालोगे, जस्ट इसके अंदर पुट करोगे तो आपको यहाँ पे Lagrange's interpolation दोस्तों क्या हो जाएगा, तुरंत मिल जाएगा। तो चलते हैं वन बाय वन स्टार्ट करते हैं दोस्तों क्वेश्चंस, और क्वेश्चंस के अंदर क्या एक्स्ट्रा पूछा है वो भी। और अगर आपने इस एक क्वेश्चन को अगर सॉल्व किया तो आप इस तरह के सभी क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। देखो यहाँ पे क्या बोला है, find the Lagrange's interpolating polynomial passing through the set of point. अब यहाँ पे इन्होंने जो लिखा है उसको थोड़ा सा मैं बॉक्स फॉर्म में लिख देता हूं। देखो अगर आप बहुत अच्छे से ध्यान दोगे तो मेरे लेक्चर्स में आपको सब चीजें समझ में आएगी। और याद से वीडियो के नीचे कमेंट करना जैसे ही लेक्चर एंड होगा, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि उससे मैं और आपके लिए मेहनत करता हूँ। तो अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा होगा तो प्लीज वीडियो के नीचे लास्ट में कमेंट कर देना। दोस्तों ये देखो यहाँ पे, अब यहाँ पे ये हमने पूरा का पूरा पार्ट लिखा zero one two four three six. हाँ अब देखो यहाँ पे zero one two four three six. हाँ अब देखो मैं सबसे पहले इन्होंने जो मुझे बोला है कि find the Lagrange's interpolation polynomials, तो हम सबसे पहले y इक्वल टू वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे एंड समथिंग नीचे कुछ दिया हुआ है तो वो वन बाय वन वो भी हम फाइंड आउट करेंगे। पहले जो मेन पार्ट है वो हम फाइंड आउट करते हैं। अब देखो दोस्तों यहाँ पे आपको पता है कि सबसे पहले हमें एल जीरो फाइंड आउट करके रख लेना चाहिए, तो एल जीरो हम फाइंड आउट कर रहे हैं, तो एल जीरो के लिए फॉर्मूला क्या है। अब देखो दोस्तों यहाँ पे ये क्या हो जाएगा आपका एक्स जीरो, ये क्या हो जाएगा एक्स वन, आप ये पेंसिल से लिख सकते हो एक्स टू, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों Y zero, Y one and Y two. अब दोस्तों अगर आप इसे सॉल्व करने जाओगे तो कैसे सॉल्व करोगे, तो सबसे पहले आप क्या करोगे दोस्तों, यहाँ पे मैंने क्या बोला ऊपर वाला पार्ट x से स्टार्ट होगा और यहाँ पे जीरो है तो जीरो वाला पार्ट नहीं लेना है, तो क्या आएगा दोस्तों एक्स वन, इसके आगे वाला, देन एक्स माइनस यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स टू। सेम यहाँ पे अगर आप नीचे लिख रहे हो तो दोस्तों क्या लिखोगे, जो आपने नहीं लिया था, हाँ सबसे पहले ऊपर वाले पार्ट को आपने कॉपी किया, ऊपर वाला पार्ट का सेकंड पार्ट आपने कॉपी किया, फिर यहाँ पे जो आपने नहीं लिया था वो आपको यहाँ पे लेना है। हो गया यहाँ पे फॉर्मूला। मैं बोल रहा हूँ कि सबसे पहले आप सभी फॉर्मूलेस को लिख दो, फिर वैल्यू एक ही बार में पुट अप करके आगे का पार्ट सॉल्व करना। अब देखो इसके लिए अगर मैं फॉर्मूला बना रहा हूँ तो बहुत ईजी फॉर्मूला है दोस्तों, क्या आएगा एक्स माइनस एक्स माइनस, यहाँ पे दोस्तों हमें वन वाले को नहीं लेना है, मतलब बीच वाले को नहीं लेना, तो यहाँ पे क्या आएगा एक्स जीरो और यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों एक्स टू, और यहाँ पे जो पीछे वाला पार्ट है वो हम सेम टू सेम रख रहे हैं, बस आगे कौन सा पार्ट आएगा दोस्तों जिसे हमने नहीं लिया था, हमने किसको नहीं लिया था एक्स वन को। और अगर किसी को कंफ्यूजन है तो यहाँ से आप देख सकते हो। सेम ऐसे ही आपको किसके लिए करना है एल टू के लिए। अब देखो यहाँ पे दोस्तों टू तक ही टर्म है तो आप एल टू तक ही जाओगे। अब देखो यहाँ पे सेम टू बॉक्स आप बनाओगे। फॉर्मूला देखो याद करने की जरूरत ही नहीं है। आप यहाँ पे क्या करोगे, x माइनस एक्स माइनस, कौन सा वाला नहीं लेना है, टू वाला नहीं लेना, बाकी सब लेना है। तो एक्स जीरो ले रहा हूँ, एक्स वन ले रहा हूँ, यहाँ पे पीछे वाला सेम रखो, और यहाँ पे इसके आगे आपको क्या लेना है, एक्स टू और एक्स टू। अब दोस्तों यही चीज को आपको बहुत सारे लोग बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड बता रहे हैं कि यार बहुत हार्ड है, ये है वो है, पर मैं बोलता हूँ कि बहुत ईजी है, बहुत ही सिंपल है। इस टॉपिक में आप आराम से बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो। अब यहाँ पे जब भी आप वैल्यू पुटअप कर रहे हो तो बहुत आराम से करो, कोई घाई गड़बड़ नहीं करने की जरूरत है। देखो x तो वैसे ही रहेगा, x माइनस एक्स वन कितना आएगा दोस्तों, एक्स वन का वैल्यू वन है, एंड दोस्तों x माइनस एक्स टू का वैल्यू टू है। देन इसके बाद एक्स जीरो का वैल्यू क्या है दोस्तों, जीरो माइनस एक्स वन कितना है वन, एंड दोस्तों एक्स जीरो माइनस मतलब जीरो माइनस एक्स टू का वैल्यू टू है। अब दोस्तों अगर मैं चाहूँ तो इसे फाइनली अगर मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो देखो ऊपर वाला पार्ट सॉल्व होगा। देखो x इंटू एक्स क्या हो जाएगा दोस्तों, एक्स स्क्वायर, एंड दोस्तों इसके बाद x इंटू टू क्या हो जाएगा टू एक्स, और साथ में माइनस वन इंटू एक्स क्या हो जाएगा दोस्तों एक्स माइनस, एंड दोस्तों इसके बाद वन इंटू टू क्या हो जाएगा टू माइनस माइनस दोस्तों प्लस, तो ये पूरा का पूरा पार्ट हो गया। अब ये पूरा का पूरा पार्ट होने के बाद नीचे वाले पार्ट को देखो, नीचे माइनस वन है माइनस टू है, तो माइनस वन और माइनस टू को अगर आप मल्टीप्लाई करते हो तो आंसर टू आएगा। तो फाइनली अगर मैं इस पार्ट को लिखूं तो दोस्तों देखो ये वन बाय टू ऐसे ही रख रहा हूँ, नीचे वाले पार्ट का वन बाय टू, तो ये एक्स स्क्वायर है, ये दोस्तों माइनस माइनस प्लस, तो ये क्या हो जाएगा थ्री एक्स और प्लस टू, तो ये पूरा का पूरा आपका पार्ट आ गया। पहला वाला पार्ट आपने सॉल्व कर दिया, सेम ऐसे ही आपको सेकेंड वाले पार्ट को क्या करना है दोस्तों, सॉल्व करना है। अब देखो यहाँ पे चारों चीजें मैं लिख दे रहा हूं। अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, x माइनस, ये तो सेम है x माइनस, यहाँ पे एक्स जीरो का वैल्यू कितना है दोस्तों जीरो है, और एक्स टू का वैल्यू कितना है दोस्तों टू है, इसलिए ये ऐसे आप लिख दोगे तो बहुत इजी रहेगा आपके लिए आइडेंटिफाई करना। Then x one x one one minus x zero zero, then x one one minus x two two. अब ओवरऑल अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूं तो क्या आएगा दोस्तों, x माइनस जीरो, यहाँ पे क्या होगा x, और या तो चाहिए तो आप डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दो। देखो ये x माइनस जीरो मतलब x है, तो ये x डायरेक्ट इसको मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा x square minus two x, और नीचे वाला पार्ट में यहाँ पे वन आएगा, यहाँ पे माइनस वन आएगा, वन इंटू माइनस वन क्या होगा दोस्तों माइनस वन। अब अगर मैं इसे सॉल्व करूँ तो ये माइनस साइन अंदर जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा minus x square plus two x. तो इसको कोई चेंजेस करने की जरूरत नहीं है, तो ये वाला पार्ट हमने क्या कर दिया दोस्तों, सॉल्व कर दिया। अब अगर आप नीचे वाले पार्ट की बात करते हो तो दोस्तों देखो इस वाले पार्ट को हम कैसे सॉल्व करेंगे, तो ये देखो x minus x minus same, यहाँ पे एक्स जीरो का वैल्यू कितना है दोस्तों जीरो है, एंड दोस्तों x1 का वैल्यू कितना है दोस्तों, वन है। और दोस्तों यहाँ पे x2 का वैल्यू कितना है दोस्तों, x2, x2 का वैल्यू कितना है दोस्तों, टू है। माइनस एक्स जीरो कितना है, जीरो है। X2 कितना है दोस्तों, टू है। माइनस एक्स वन कितना है, वन है। तो ओवरऑल देखो ये x ही आएगा, तो x इसके में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो x स्क्वायर हो जाएगा और इंटू x हो जाएगा, और नीचे वाले पार्ट में यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे वन टू वन जा टू होगा। तो फाइनली मैं इसे one by two x square minus x मैं इस तरह से लिख सकता हूँ। अब दोस्तों देखो ये माइनस साइन मैंने अंदर मल्टीप्लाई किया इसलिए ये यहाँ पे ऐसा हो गया। अब ओवरऑल मैंने ये सब चीजों को फाइंड आउट कर दिया। अब मैं क्या करूंगा दोस्तों, y इक्वल टू समथिंग मैं यहाँ पे फाइंड आउट करने की कोशिश करूंगा। तो देखो दोस्तों यहाँ पे प्लीज यहाँ पे बहुत अच्छे से ध्यान देना। देखो यहाँ पे y इक्वल टू आपको फॉर्मूला पता है दोस्तों, y naught L naught y one L one y two L two, ये आपने पूरा का पूरा लिखा है। इसके आगे आपको जाने की जरूरत नहीं है क्योंकि यहां तक ही हमारे पास पार्ट है। अब दोस्तों देखो यहाँ पे y नॉट, y नॉट का वैल्यू कितना है दोस्तों, सबसे पहले आप वो देख लो। y नॉट का वैल्यू दोस्तों कितना है, फोर है, तो ये फोर लिखा। बाद में एल नॉट का वैल्यू कितना है, तो अब भी निकाला मैंने, एल नॉट का वैल्यू कितना निकाला दोस्तों, one by two, one by two, one by two x square minus three x plus two plus y one का वैल्यू कितना है दोस्तों, अगर मैं वाई वन के वैल्यू की बात करूं तो वाई वन का वैल्यू दोस्तों थ्री है, तो यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, थ्री। अब दोस्तों यहाँ पे एल वन कितना है दोस्तों, एल वन, अगर आप एल वन के वैल्यू की बात करोगे तो दोस्तों यहाँ पे कितना आएगा, minus x square plus two x. और वाई टू के वैल्यू की अगर आप बात करोगे तो दोस्तों वाई टू का वैल्यू कितना है, देखो सिक्स है, तो यहाँ पे कितना आएगा दोस्तों, six multiply by L two का वैल्यू कितना है दोस्तों, one by two x square minus x. अब आप ये पूरे को सॉल्व करके आप इसका y का आंसर क्या कर सकते हो दोस्तों, निकाल सकते हो। तो दोस्तों ये देखो यहाँ पे y का आंसर मैं निकालने जा रहा हूँ, y इक्वल टू, अगर मैं इसे इससे करूँ तो यहाँ पे कितना टू हो जाएगा, और ये टू अंदर मल्टीप्लाई होगा तो two x square minus six x plus four, ये हमने मल्टीप्लाई कर दिया। ये थ्री को अगर मैं अंदर मल्टीप्लाई कर रहा हूँ तो three into x three x square और प्लस माइनस माइनस, देखो three into two six x, ये भी हो गया। यहाँ पे अगर मैं करूँ तो थ्री हो जाएगा दोस्तों, तो यहाँ पे थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ पे क्या होगा दोस्तों, थ्री एक्स। अब ये पूरा का पूरा पार्ट हमने लिखा, तो y इक्वल टू सबसे पहले दोस्तों देखो स्क्वायर वाला, देखो ये टू है और ये थ्री है तो फाइव हो जाएगा। फाइव में से अगर मैं थ्री को माइनस करूँ तो दोस्तों टू एक्स स्क्वायर आएगा, तो लगभग हमने स्क्वायर वाले पार्ट को सॉल्व कर दिया। अब एक्स वाला पार्ट देखो ये plus six x minus six x cancel हो जाएगा, तो एक्स वाला पार्ट दोस्तों एक ही बचा, तो यहाँ पे क्या बचा माइनस थ्री एक्स। और दोस्तों इसके बाद देखो ये वाला ही पार्ट हो गया, ये सब हो गया। अब दोस्तों क्या बचा है, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि देखो ये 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 सब हो गया, बस प्लस फोर। तो इस तरह से ये आपको y का वैल्यू क्या हो गया दोस्तों, मिल गया।
तो लेग्रेंजेस इंटरपोलेटिंग के बाद दोस्तों आपको क्या क्या करना है वो देखो, पॉलिनोमियल्स हमें मिल गया। Use it to find y at x equal to one by five, one point five. तो हमें क्या करना है दोस्तों, y का वैल्यू किस पे फाइंड आउट करना है दोस्तों, y at x equal to one, one point five. तो हमें दोस्तों ये जो y है x equal to one, one point five पे हमें क्या करना है दोस्तों, इसका वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो देखो अगर मैं ये कैल्सी का मैं हेल्प लूंगा, जहां जहां पे दोस्तों देखो जहां पे भी x है वहां पे आप 1.5 का स्क्वायर, यहाँ पे भी 1.5, यहाँ पे 4। तो ओवरऑल अगर आप लिखोगे तो देखो आप, आपका कैल्सी है, कैल्सी का यूज करो, one point, sorry, one point five का square minus three, one point five plus four. तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे 4 आंसर आया। तो ये क्वेश्चन हमने ये सॉल्व कर दिया। ये सब, ये देखो आपने ये निकाला, इसका आपको मार्क्स मिलेगा, इसका आपको मार्क्स मिलेगा। देन इसके बाद इन्होंने कुछ और पूछा है। देखो इन्होंने क्या पूछा है, d y by d x at x equal to zero point five, मतलब हमें क्या करना है, उसका डेरिवेटिव निकालना है, at x equal to zero point five पे फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इसका डेरिवेटिव निकाल रहे हैं। देखो d y by d x अगर मैं निकाल रहा हूँ, differentiate with respect to x, तो ये टू एक्स ही रहेगा, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव क्या आएगा दोस्तों टू एक्स, ये थ्री एक्स का डेरिवेटिव वन और कांस्टेंट का डेरिवेटिव जीरो। तो फाइनली इसका आंसर कितना हो जाएगा दोस्तों फोर एक्स माइनस थ्री। अब मुझे क्या करना है दोस्तों, d y by d x, इसका आंसर दोस्तों at x equal to zero point five पे फाइंड आउट करना है। मतलब जहां पे भी x है वहां पे मुझे जीरो पॉइंट फाइव पुट करना है, मतलब फोर, यहाँ पे देखो मैंने zero point five minus three put किया तो मेरा आंसर कितना आएगा देखो four zero point five minus sorry four into zero point five minus three. तो यहाँ पे आंसर दोस्तों मेरा माइनस वन आया। अब ये होने के बाद दोस्तों और उन्होंने देखो क्या पूछा है, उन्होंने एक और क्वेश्चन पूछा, इंटीग्रेशन। देखो इन्होंने बोला है कि zero to three y d x, integration zero to three y d x. देखो अब नेक्स्ट क्वेश्चन इन्होंने पूछा है integration zero to three y d x. Please यहाँ पे ध्यान देना, देखो ये देखो जीरो टू थ्री में लिखूंगा, y का जो भी वैल्यू है ये सेम टू सेम आप वैल्यूज यहाँ पे लिख दो दोस्तों, क्या है टू एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्या है दोस्तों थ्री एक्स, यहाँ पे क्या है दोस्तों फोर, और यहाँ पे क्या आएगा डी एक्स। अब दोस्तों अगर मैं इसे सॉल्व करने की कोशिश करूँ तो किस तरह से सॉल्व होगा, ये देखो ये टू ऐसे ही रहेगा, एक्स स्क्वायर का अगर मैं इंटीग्रेशन निकालूँ तो एक्स क्यूब बाय थ्री, ये थ्री, इसका अगर इंटीग्रेशन निकालूँ तो एक्स स्क्वायर बाय टू और ये फोर एक्स। यहाँ पे मैंने कौन सा इंटीग्रेशन फॉर्मूला यूज किया, integration of x raise to n, ये वाला फॉर्मूला, तो क्या आएगा x raise to n plus one upon n plus one. तो देखो यहाँ पे टू था तो टू प्लस वन थ्री, और नीचे भी क्या एन प्लस वन मतलब थ्री, यहाँ पे देखो कुछ नहीं है तो वन है, वन प्लस वन टू, नीचे भी टू, और यहाँ पे कुछ नहीं है तो दोस्तों एक्स आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो भी मेरा लिमिट है वो मैं यहाँ पे पुट करूंगा, यहाँ पे क्या है जीरो टू थ्री पे हमें जाना है। देखो अगर आप इसे सॉल्व करने की कोशिश करते हो तो देखो देखो दोस्तों किस तरह से सॉल्व होगा। सबसे पहले देखो ये टू है, ये थ्री है और ये एक्स क्यूब की जगह पे क्या आएगा दोस्तों, थ्री का cube minus three by two, यहाँ पे क्या आएगा थ्री का स्क्वायर और ये यहाँ पे भी क्या आएगा थ्री माइनस ये पूरा का पूरा पार्ट आपने लिखा, उसके बाद आपको जीरो पुट करना है। अगर देखो आपने यहाँ पे जीरो पुट किया तो पूरा टर्म जीरो, यहाँ पे भी जीरो तो पूरा टर्म जीरो, यहाँ पे भी जीरो तो पूरा टर्म जीरो, तो इनडायरेक्टली यहाँ पे आप जीरो डायरेक्ट ले लो। अब देखो इस पार्ट को आपको सॉल्व करना है, तो देखो कैसे सॉल्व कर रहे हो। देखो टू बाय थ्री और यहाँ पे दोस्तों थ्री का cube minus three by two, यहाँ पे दोस्तों थ्री का स्क्वायर प्लस यहाँ पे फोर, यहाँ पे थ्री। तो ओवरऑल यहाँ पे जो आंसर मिला दोस्तों मुझे बहुत ही डेंजर सा आंसर मिला है सिक्सटीन पॉइंट फाइव, बट टेंशन लेने की बात नहीं है, जो आंसर आ रहा है वही आंसर है। तो दोस्तों मुझे ऐसा लग रहा है कि lagrange's interpolation बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बता दिया। अब देखो ज्यादा से ज्यादा इसके अंदर अब डिफिकल्ट क्वेश्चन कोई भी आया, कोई भी अगर बहुत ज्यादा डिफिकल्ट आया तो कुछ नहीं आएगा, इसमें एक और एक्स्ट्रा रहेगा और एक और एक्स्ट्रा रहेगा तो उसको कैसे सॉल्व करना है मैंने आपको प्रीवियस एक एग्जांपल लेके मैंने आपको बता दिया कि इसे किस तरह सॉल्व करोगे। अगर समझो और ज्यादा हार्ड बनाना रहा तो एक और एक्स्ट्रा रहेगा, बट जो मैंने सम सॉल्व करा है बहुत सारे यूनिवर्सिटीज को बहुत बार पूछा गया है। उम्मीद कर रहा हूं कि पूरा का पूरा पार्ट आपको बहुत अच्छे से समझ में आया दोस्तों, और ऐसे ही आप अपने घर पे पढ़ते रहो। और वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना और नीचे कॉमेंट करना मत भूलना। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद दोस्तों।